देखिए, अगर इरादा वाकई में सुधार का है, अगर वाकई में के के पाठक जी और मुख्यमंत्री जी चाहते हैं कि शिक्षा में सुधार हो, तो यह स्वागत योग्य है, लेकिन दिखता नहीं है। आज भी स्कूलों की स्थिति क्या है, शिक्षकों की क्या स्थिति है, और आप शिक्षकों से गैर शैक्षणिक काम करवाते हैं, तब शिक्षा का ध्यान नहीं आता है कि बच्चों का जो क्लास है वह बाधित होता है, तब तो ध्यान नहीं आता है। और आप एक तरफ किसी खास धर्म के लोगों को एक घंटा पहले आने की और एक घंटा बाद जाने की अनुमति देते हैं, मुस्लिम धर्म के प्रति आप इतना क्यों लिबरल हैं कि आप उसको एक घंटा पहले, मैं पूछता हूं किसी भी दफ्तर में अगर कोई भी कर्मी एक घंटा पहले आ जाए और बाकी कर्मी एक घंटा बाद आए तो कौन सा बहुत बड़ा तीर छोड़ देगा अपने ऑफिस में, दफ्तर में या विद्यालय में? लेकिन आप उसके लिए यह फरमान जारी करते हैं। वहीं दूसरी तरफ यह देश बहुसंख्यक हिंदुओं का देश है और यहाँ पर बहुत सारे पर्व मनाते आए हैं और ख़ास करके एक सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की बात है। हर बच्चे ऐसे ही अपने अपने धर्मों के बारे में सोच देखते हैं और सीखते हैं। जितिया जैसा पर्व जो माताएं कंप्लीट उपवास करके करती हैं, शिक्षिकाएं, सारी शिक्षिकाएं जितिया पर्व मनाती है और आपने वह छुट्टी रद्द कर दिया। आखिर में आपका इरादा क्या है? एक तरफ स्कूल में जो वाकई में बच्चों, गरीब बच्चों के, पिछड़ों, अति पिछड़ों, दलित, महादलितों के बच्चों को पढ़ने के लिए जो चीज़ें चाहिए वह तो आप दे नहीं रहे हैं। दूसरी तरफ गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और शिक्षकों की उपस्थिति बढ़े, इसलिए भाई मैं पूछना चाहता हूं सरकार से कि आखिर शिक्षकों से आपको इतनी नफरत क्यों है? क्यों इतनी नफरत है? क्यों आप लगातार शिक्षकों का शोषण करने पर, और वो भी खास करके जो एक धर्म आधारित शिक्षक है, जो बहुसंख्यक है, आप उन पर क्यों अत्याचार करना चाहते हैं? जवाब तो आपको देना पड़ेगा नीतीश जी और के के पाठक जी। और मुझे तो लगता है कहीं ना कहीं ये लोग मानसिक रूप से डिरेल हो गए लगातार। और के के पाठक जी पर तो मुझे ऐसा लगता है कि उनको पता नहीं, कोई लगता है जैसे किसी को प्रतिशोध होता है ना दिमाग में, वह जब से इस विभाग के अपर मुख्य सचिव बने तब से अकारण शिक्षकों को परेशान कर रहे हैं।
छठ के छुट्टियों को भी कम कर दिया गया है।
भैया छठ मनाए ही क्यों, छठ पे ही प्रतिबंध लगा दिया जाए। है, हम सूर्य की आराधना करते हैं, है ना, हम हम ये प्रकृति पर्व मनाते हैं, हम बचपन से ये सीखते आए हैं, बहुत सारी चीज़ें हम अपने घर में सीखते हैं, कुछ स्कूलों से सीखते हैं, कुछ समाज से सीखते हैं। लेकिन जब सब संस्थान खुले रहेंगे तो पर्व पे उसका असर पड़ेगा, पर्व में लोग पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। हम सांस्कृतिक रूप से क्यों आज संपन्न है, दुनिया हमारे पीछे क्यों देख रही है? क्योंकि हम बहुत सारे ऐसे अपने जीवन में काम करते हैं जो अनार्थिक है, तो उसका लाभ और हानि से मतलब नहीं है, वो हमारे मानसिक संतुलन के लिए ये पर्व और त्यौहार बहुत ही महत्वपूर्ण रखते हैं। और इन चीज़ों को अगर बंद किया जाएगा जो हमारे सांस्कृतिक विकास से संबंधित है। अगर इसको बंद किया जाएगा तो एक दिन ऐसा आएगा कि हमारे लोग भूल जाएंगे कि रक्षाबंधन क्या होता है, माता पिता का आदर क्या होता है, पर्व त्योहार का महत्व क्या होता है, सब भूल जाएंगे और सिर्फ लोग बैठकर एक मशीन की तरह काम करेंगे और काम के अलावा और कुछ नहीं जानेंगे। और सिर्फ काम करने से काम नहीं होता है, उसके लिए उत्साह, ऊर्जा और एक मानसिक संतुलन का आवश्यक है जो हमारे पर्व और त्यौहार हमें ये देते हैं। इसलिए छठ पर्व में भी जो छुट्टी किया गया वो बहुत ही गलत है, क्योंकि उसी बहाने हम लोग स्वच्छता का पाठ पढ़ते हैं कि हमारे जीवन में स्वच्छता भी उतना ही महत्व रखता है। हम अपने मन, मनसा, कर्मणा, वासा तीनों दृष्टिकोण से अपने आप को शुद्ध करते हैं, वो हमारा त्यौहार है छठ। और उसको भी आप बंद कर दीजिए, बंद करते जाइए। आप आईएएस अफसर हैं, आप मंत्री हैं, कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है हमारी वजह से ही आप वहाँ बैठे हैं। हमारे ऊपर तो इसकी प्रतिक्रिया होगी। आप समझिए, हम एक आम नागरिक के रूप में हम बिल्कुल विरोध करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इवन कि दूसरे धर्मों के भी पर्व मनाइए, उसकी जो अच्छाइयाँ हैं उसको भी लाइए, बंद मत कीजिए। काम करने के लिए बहुत समय है, 24 घंटा में बहुत सा काम हो सकता है।
14 छुट्टियों को रद्द करना किस तरह से देखा जाए, क्या माना जाए?
हम अभी तो मैं देख रहा था, आज अखबार पढ़ा सुबह सुबह तो आश्चर्य हुआ। आश्चर्य इस बात का कि रक्षाबंधन ऐसा पर्व, रक्षाबंधन में केवल विद्यार्थी नहीं, शिक्षक और विद्यार्थी दोनों कहीं कहीं राखी बंधवाने जाते हैं, कहीं बांधने कोई बहनें आती हैं। तो ऐसी परिस्थिति में इस छुट्टी को रद्द करना विद्यार्थियों के लिए या शिक्षकों के लिए ये बहुत बड़ा अन्याय है। साथ ही साथ छठ पर्व, जिउतिया, कि जिउतिया में तो हम कहते हैं क्रिश्चियन मिशनरी का स्कूल भी बंद रहता है, ऐसा नहीं है कि वो लोग भी खुला रखते हैं, मिशनरी स्कूल भी बंद रहता है। आप कौन सा तीर तोप मारने जा रहे हैं, तीर चलाने जा रहे हैं कि इतना विद्यार्थियों को ज़्यादा पढ़ा देंगे आप। 180 दिन ही पढ़ाई नहीं हो पाती है अभी। विद्यालय में हम लोग मांग करते हैं कि 180 दिन कम से कम पढ़ाई हो, छः महीने, छः महीने पढ़ाई नहीं हो पाती है। गर्मी की छुट्टी हो उसमें कटौती कीजिए, ये पर्व त्यौहार की छुट्टियों में कटौती क्यों? आ किसी के लिए ए, बहुत जगह तो यहाँ स्थिति है ये कि शुक्रवार का छुट्टी, शुक्रवार का उस दिन दो घंटे का छुट्टी, ऐसा क्यों? ऐसा प्रश्न बिल्कुल है, जायज़ है। हम लोग प्रश्न उठा रहे हैं कि ऐसी छुट्टियों में कटौती, छठ पर्व का छुट्टी कटौती हुआ, दुर्गा पूजा का छुट्टी कटौती हो गया, जैसा हम लिस्ट देख रहे थे। यह अन्यायपूर्ण है, यह भेदभावपूर्ण है, यह एकदम मानसिक दूषित मानसिकता से ग्रस्त व्यक्ति ऐसा कर सकता है। मुख्यमंत्री जी के के पाठक जी, के के पाठक जी तो मोहरा हैं, मुख्यमंत्री सरकार जो चला रहे हैं मुख्यमंत्री जी, उनके मन में क्या है, क्या मंशा है, ये वो जाने, लेकिन ये बहुत गलत हुआ है, बहुत अन्यायपूर्ण ढंग से ये काम किया गया है।
giriraj singh ने कहा है ट्वीट करके इस छुट्टियों में कटौती हुई है, उसके बाद उन्होंने Bihar सरकार पर यह आरोप लगाया है कि आने वाले दिनों में हो सकता है कि Bihar में sharia कानून लागू हो जाए।
ऐसा है कि एक सेकुलरिज्म, सारे लोग अभी जो हैं एक पर्टिकुलर पार्टी के लोग हैं, मिली-जुली पार्टी के लोग हैं, उनके अंदर एक सेकुलरिज्म एक फैशन हो गया है, वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने को सेकुलर जो है डिक्लेयर करना चाहते हैं। उसके पीछे सिर्फ वोट की राजनीति है और कुछ नहीं है। जो हमारे समाज का सांस्कृतिक जो धरोहर हैं, इवन कि हमारे जो महापुरुष हैं, उनके नाम पर भी जो छुट्टियां होती थी, विद्यार्थी उनको जानते थे कि ये हमारे महापुरुष हैं, इनको देश के योगदान में इनका ये योगदान रहा है, देश के आज़ादी में ये योगदान रहा है। वो सभी छुट्टियां देखिए आप, बहुत सारी छुट्टियों को कैंसिल कर दिया गया, हटा दिया गया है। और दूसरा क्या है कि बच्चे जब स्कूल में जाते हैं तो जब उनको छुट्टी होती है तो वो कंसिडर करते हैं छुट्टी हुई क्यों, उस पर्व के विषय में, उस संस्कार के विषय में उनको एक जानकारी मिलती है।
जानते हैं।
अगर सारे छुट्टियों के बंद किया कर दिया जाए तो बच्चे कुछ नहीं पा, समझ पाएंगे कि हमारा जो है देश का क्या संस्कार था, क्या हम लोग थे, कितने वैदिक रीति से हम लोग ये थे, कितने सारे जो सांस्कृतिक रूप से हम लोग संपन्न थे, वो सारी जो चीज़ें थी जो हमारे राष्ट्र की संपदा थी, वो ये सेकुलर लोग, सो कॉल्ड सेकुलर लोग, एक्चुअल ये सेकुलर है नहीं, क्योंकि हिंदू धर्म मेरे समझ से सबसे बड़ा अगर धर्म कोई है तो वह हिंदू धर्म सेकुलर है। तो ये सारे चीज़ों को देखना पड़ेगा और इसको सारे public को इसका विरोध करना पड़ेगा। इसके लिए लोगों को रोड पर उतरना पड़ेगा, शिक्षकों के साथ शिक्षकों को पूरा पूरा सहयोग देना पड़ेगा। ये के के पाठक जी और आदरणीय हमारे Nitish Kumar जी, इनका विरोध करना पड़ेगा।
गुरु नानक जयंती के छुट्टी को रद्द कर देना, Bihar सरकार ही उसको लागू किया था और आज उसको रद्द कर दिया गया।
जैसे कि आज के डिसीजन से लग रहा है कि ये बिल्कुल ही public विरोधी ये सरकार काम कर रही है। सिखों का जो मुख्य पर्व है गुरु नानक पर्व है और उनका इस छुट्टी को रद्द कर देना ये लग रहा है कि बिल्कुल एक धर्म प्रति के उनका निष्ठा दिखा रहा है और हिंदुओं और सिखों के प्रति इनका ये दोहरापन नहीं चलेगा और हम इसका विरोध करते हैं।
तो विरोध तो लोगों का सीधे तौर पर जारी है, लेकिन ये बताइए कि रक्षाबंधन का जो छुट्टी होता है उसको रद्द कर देना, आप एक महिला हैं, महिला के नाते क्या कहेंगी?
अब ये तो सरकार से ही पूछना पड़ेगा कि उनकी बहन है या नहीं, वो अपनी बहन से राखी बंधवाते हैं या नहीं। तो अगर इस तरह का हम लोगों को, अगर इस तरह का पर्व से अगर हम लोगों को मतलब रोक दिया जाए, नहीं कि मने ये कर दिया जाए, तो ये तो सरकार की खामखा जो है सो ज़बरदस्ती कहिए या उनका शासन कहिए कि वो हम लोगों पर इस तरह का लागू कर रहे हैं कि हम अपने भाई को रक्षाबंधन के दिन एक आशीर्वाद भी न दे सके, इस तरह का वो कर रहे हैं। तो ये सही नहीं है, गलत है, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए।
14 छुट्टियों को रद्द करना किस तरह से देखा जाए?
इसमें सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि जो हमारा ये भारत देश है, ये पूरे के पूरे ये तो हमारे सनातन धर्म से जुड़ा देश है, जहाँ पे हमारे पड़ोसी मुल्क से जिस समय बंटवारे के बाद कुछ लोग आए और आने के बाद हमारे यहाँ अतिथि बन के आए और हम लोगों पे उनका ये वोट बैंक की जो गंदी राजनीति इस तरीके से हावी होती जा रही है, हमारे त्योहारों तक पहुँच जाएगी, ये हमारे लिए अति खेद का विषय है। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि माननीय मुख्यमंत्री आखिर करना क्या चाहते हैं और साबित क्या करना चाहते हैं, उनको ये विचारणीय विषय है। ये जब से महागठबंधन में आए हैं, एक्चुअली ये महागठबंधन नहीं है, महालंठबंधन है, जो महालंठों का जहाँ जमा बड़ा है और जहाँ सिर्फ लंठगिरी चल रही है। ये एक तरह का आप देखिए तो दूसरी भाषा में भले बोलने में खराब लग रहा हो, लेकिन ये लंठगिरी ही है कि हमारे जिस देश की सत्तर परसेंट से ज़्यादा आबादी, जहाँ पे सबसे ज़्यादा आबादी सनातनियों की है, हिंदुओं की है, और वहाँ अपने धर्म, अपने ये आस्था के प्रति हम लोग अपने ये पर्व त्योहारों को नहीं मना सकते हैं। और जहाँ पे इस तरीके के सुन रहा हूँ कि महिलाओं का जितिया त्यौहार ये रद्द कर दिया गया है, जितिया की ये छुट्टियाँ रद्द कर दी गई हैं, तीज की छुट्टियाँ रद्द कर दी गई हैं। अब बताइए, जो महिलाएं जिस दिन पानी नहीं निर्जला व्रत करती हैं और उस छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है, वो कैसे बच्चों को शिक्षा दे पाएंगी? रक्षाबंधन का त्यौहार को ये कर दिया गया है, छठ पूजा के त्योहारों में कटौती की गई है। आखिर Nitish Kumar जी करना क्या है? सिर्फ अल्पसंख्यकों के वोट से आप प्रधानमंत्री बनेंगे? आप बताएं, जनता को आपको बताना होगा कि क्या सिर्फ अल्पसंख्यकों को, हिंदू धर्म, हिंदू लोगों को भारत में और Bihar में रहने की आज़ादी नहीं है? आप ये जवाब दें सबसे पहले तो। अगर हम अपने यहाँ तो सारे हिंदू और सारे सनातनी जाग गए हैं और इस बार जितनी भी महागठबंधन और ये इंडिया टीम है, इनको एक कोने में हम लोग खड़ा करके दिखाएंगे।
तो लोगों का साफ तौर पर यह मानना है कि सरकार के तरफ से जो कदम उठाया गया है उसमें सरकार को एक बार फिर से सोचना चाहिए। ये बताइए कि सरकार के तरफ से जो दशहरा का छुट्टी है उसमें कटौती कर दी गई, छठ की छुट्टी है उसमें कटौती कर दी गई, रक्षाबंधन की जो छुट्टी है उसको ख़त्म कर दी गई, किस तरह से इसको देखा जाए?
देखिए, इसमें तो पूरी तरह से ये समझा जा सकता है कि कहीं ना कहीं सरकार की नीतियों में अब वो समझ नहीं रही, वो पकड़ नहीं रही। क्योंकि पिछली बार कुछ साल पहले जब Nitish Kumar जब मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने एक वक्तव्य दिया था कि जो रहीम उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग। तो ये बात उन्होंने कही थी, लेकिन ये अब बात उन पे लागू नहीं हो रहा है। अब उन पे असर आ गया है संगत का, क्योंकि तभी वो लोक आस्था के पर्व, और मानिए तो ये पर्व नहीं महापर्व है, जिसे महापर्व के रूप में जाना जाता है छठ को, उसकी छुट्टियां उन्होंने कम करने का काम किया है, जो बिल्कुल ही अनुचित है। और एक तरफ तो आप प्रकाशोत्सव जैसा व्यवस्था करते हैं और उस, उसके बाद आप गुरु नानक जयंती जैसे पर्व की छुट्टियों को ख़त्म करने का काम करते हैं, तो कहीं ना कहीं इससे हमारे मन में ये ज़रूर आता है कि आपकी नीतियों में एक तरफा कुछ चल तो नहीं रहा है।
और ये आप क्या बताना चाहते हैं, क्योंकि आज देश के सारे राज्यों में छठ महापर्व को लेकर के छुट्टियां दी जा रही हैं, यहाँ तक कि गैर हिंदी भाषी राज्यों में भी इसके लिए छुट्टियां दी जा रही हैं। और जहाँ Bihar में जहाँ इसके प्रति एक विशेष सोच है, विशेष संवेदनशीलता है लोगों में, वहाँ इसकी छुट्टियों को कम करने का कार्य किया गया है, जो अत्यंत ही अनुचित है। ये Bihar की पूरे विश्व में पहचान दिलाने वाला पर्व है, लोक आस्था का महापर्व जिसे माना गया है। यह सरकार की पूरी तरह से मानसिक सोच के दिवालियापन होने का नतीजा है और ये सरकार अपना पूरा इकबाल खो चुकी है। अब विशेष करके वो चाहती है कि किसी तरह से सरकार में बने रहना है, नीतियाँ कुछ भी हो, लेकिन उनको सरकार में बने रहना है। उन्हें मैं तो सरकार से आग्रह करूंगा कि वह पुनः अपने इस विचार पे विचार करे कि क्या उन्होंने सही किया है जिससे लोगों की आस्था जुड़ी है, क्योंकि वो लोकतंत्र में लोक आस्था पर प्रहार करना मेरी तरह से पूर्णतः अनुचित है।
छठ पर्व तो विदेश में भी मनाया जाता है, अब तो Bihar से शुरू हुआ ये पर्व विदेशों में मनाया जाता है और इसमें कटौती किया जाना।
देखिए, ये पीएफआई के समर्थक लोग हैं, सीधा सीधी बात मैं बताता हूं आपको। और यही वजह है कि ये यहाँ के जो आस्था का पर्व, जो मूल पर्व है, आप देखिए रक्षाबंधन का छुट्टी इन लोगों ने, भाई बहन का जो सबसे प्राचीन, जो विश्व में कहीं एक प्रतीक बनता है, उसको उन्होंने रद्द कर दिया। मैं पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से के के पाठक जी को, कितना दिन गए सीमांचल क्षेत्र, अररिया, किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया के विद्यालयों में आपने कितना दिन तक निरीक्षण किया? जरा जाइए शुक्रवार जुम्मा के दिन और जरा देखिए कितने विद्यालय खुले रहते हैं। क्या आपको वहां पर अनुशासन और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का ध्यान नहीं आता? उन बहुसंख्यक मुस्लिम बहुल क्षेत्रों में जहां अल्पसंख्यक हिंदू बच्चे रहते पढ़ते हैं, उनके पढ़ाई का आपको ध्यान नहीं आता है? रविवार भी बंद रहता है और शुक्रवार भी बंद रहता है। ये कैसी दोगली नीति है? ये डबल स्टैंडर्ड आखिर क्यों, किस कारण से? नीतीश जी, Bihar की जनता देख रही है, याद रखिएगा, सत्ता किसी की बपौती नहीं है और समय आ रहा है, बहुत ज्यादा नजदीक है। आप जिस प्रकार से Bihar के शिक्षकों का दोहन कर रहे हैं, Bihar के शिक्षकों को खास करके शिक्षा, सत्रह वर्षों में किसने बर्बाद किया शिक्षा को? मुख्यमंत्री कौन था? आप ही चचा भतीजा तो बत्तीस वर्षों से Bihar में राज कर रहे हैं। अगर आज भी अगर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं है और यह संकट, अगर आज यह प्रश्न बाय खड़ा है तो आप ही दोनों दोषी है, कौन तीसरा दोषी है? इसलिए ये सनातनी लोगों के साथ ये जो पक्षपातपूर्ण व्यवहार है, सरकार करना बंद कर दे, क्योंकि यह बहुसंख्यक है, अपने पर उतर जाएगी तो किसी को छोड़ेगी नहीं, बढ़िया बढ़िया के औकात पे ले आएगी और जमीन पर ले आएगी, राजनीति समाप्त कर देगी अगर आप यहाँ के हिंदुओं के भावनाओं के साथ खिलवाड़ करेंगे।